टीवी के मश्रूर एक्टर गूफी पेंटल का बीटे गई हो निधन हो गया। निधन की खबर से हर कोई इंडस्ट्री से जुड़ा सद्मे में महाभारत के शपनी मामा के रोल को प्ले करते हुए गूफी को काफी पहचान में। हाला कि इसके अलावा गूफी ने कई फिल्मों और टीवी सीरियल्स में काम किया और अपनी अलग पहचान में बनाए। गूफी को कोई भी किर्दार दे दिया जाए तो वो उसे इस तरह निभाते थे कि मालो उसमें उन्हें महारत हासे। जब गूफी शकुनी मामा बने तो लोग उनसे निफरत करने लगे। लेकिन जब उन्होंने कॉमिक रोल किया तो लोगों का दिल जी दिया। गूफी का जर्म पंजाब के स्थिक फैमिली में चार उक्टूबर उनने सो जोवा जिस को हुआ था। बाल में उनका परिवार दिल्ली में आकर के रहने लगा। उनके भाई कवरजीत पेंटल भी अच्छे खासे एक्टर थे। फिल्में हो यह टीवी सीरियस। पेंटल का नाम दोनों ही पड़ों पर काफी अच्छा था। इसी का फायदा गूफी को भी मिला। बस नोंने भाई के नक्षे कदम पर चलते हुए मुंबई में एक्टिंग का रुख किया। गूफी पेंटल ने अपने करियर की शुरुआत 1975 को आई फिल्म रफू चक्कर से की थी। इसके बाद दिल लगी, देश पर देश्ट, मैदाने जंग, दावा, दर रिवेंज, गीता मेरा नाम जैसी कई फिल्मों में नज़र आए। उन्होंने लगबद 10 फिल्में और 16 टीवी स्टील्स में काम किया। लेकिन पहचान महाभारत के श्यकुनी मामा के रूप में मिली। इस आइकॉनिक करदार को गूफी ने इतने बहतरीन तरीके से निभाया कि आज भी लोग उन्हें उसी रोल के लिए जाने जाते हैं। गूफी के ये करदार आज उनके जाने के बाद याद कर रही है। TV इंडस्ड्री हो या Bollywood की इंडस्डी हर कोई गूफी को श्रतांजयली दे रहा है। गूफी पेंटल का Bollywood और टेलिविजन में जो नाम रहा है। आज वो नाम स्वर्णिम अक्षरों में इका जा रहा है। लोग गूफे को याद कर रहे हैं और उन्हीं भाव भी श्रताज़ी दे रहे हैं।